Hello friends, welcome back to my channel lochan hind Kashyap study point. आज की video में मैं आपको chapter number four playing with numbers की HCF का basic concept बताने वाली हूँ। तो पिछले वीडियोस में मैंने आपको एलसीएम का basic concept और उसके कुछ सम्स बताए थे। आज मैं आपको बताऊंगी HCF का basic concept. तो HCF की फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। H से हो गया हाईएस्ट, C से हो गया कॉमन और F से हो गया फैक्टर। पहले मैं आपको बताऊंगी फैक्टर। तो फैक्टर बताऊंगी, पहले हम एक डिजिट ले लेते हैं सिक्स, मैंने यहाँ सिक्स ले लिया। अब फैक्टर क्या होते हैं, सिक्स किस किस के टेबल में आता है, सिक्स जिसकी भी टेबल में आता है वही सिक्स के फैक्टर्स हुए। जैसे सिक्स आता है वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में आता है, थ्री की टेबल में आता है और सिक्स अपनी ही टेबल में आता है। तो ये जो वन टू थ्री सिक्स, ये क्या है, सिक्स के फैक्टर्स हुए। तो फैक्टर्स हमेशा छोटे होते हैं या फिर बराबर होते हैं। अब ये तो फैक्टर हो गए। अब मैं आपको बताऊंगी कॉमन। कॉमन बताने के लिए हमें एक और डिजिट की जरूरत है। मैं यहाँ पे लूंगी एट। एट के फैक्टर्स निकालने हैं हमें। तो एट के फैक्टर्स वन, वन के टेबल में तो आते ही है, टू, फोर और एट अपने टेबल से भी कट जाएगा। तो ये एट के फैक्टर्स हैं। एट के फैक्टर्स है वन, टू, फोर और एट। अब कॉमन क्या होता है, जो दोनों में समान हो, सिक्स में भी समान, से सिक्स और एट में समान हो। अब देखो वन सिक्स में भी आ रहा है और एट में भी सिक्स, ओ सॉरी एट में भी वन आ रहा है, तो वन क्या हुआ हमारा कॉमन हो गया। सिक्स में भी टू आ रहा है और एट में भी टू आ रहा है, तो हमारा टू कॉमन हो गया। अब यहाँ पे कहीं पे और कोई डिजिट तो कॉमन है नहीं, कोई डिजिट दो बार तो नहीं है, तो और कुछ कॉमन नहीं है। तो हमारा वन और टू क्या है कॉमन। अब वन और टू में से बड़ा कौन सा है, क्योंकि हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है। हाईएस्ट मतलब बड़ा, तो हमारा वन और टू में से बड़ा क्या है टू। तो the HCF of six and eight equals to two. तो हमारा HCF क्या आया, सिक्स और एट का HCF आया टू। तो अब मैं आपको बताऊंगी HCF और LCM के बीच का डिफरेंस। LCM, LCM की फुल फॉर्म क्या होती है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। अब बच्चे बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि फैक्टर, फैक्टर और मल्टीपल में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ, मल्टीपल होते हैं गुणज, यानी कि किसी भी संख्या का टेबल, उसे मल्टीपल कहते हैं। फैक्टर वो होते हैं, अब ये सिक्स लिया था हमने, सिक्स किस किस की टेबल में आता है, वन टू थ्री सिक्स।
इनके टेबल में आता है तो ये जो चारों हैं ये क्या है, सिक्स के फैक्टर हुए। तो मल्टीपल हमेशा संख्या से बड़े होते हैं और फैक्टर हमेशा छोटे होते हैं या बराबर होते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगी HCF का एक सम। तो हम यहाँ पे ले रहे हैं 44 और 99। तो हमें इन दोनों का अलग-अलग HCF निकालना है। 44 का अलग निकालना है और 99 का अलग निकालना है। पहले हम निकालेंगे 44 का। तो 44 2 से कट जाएगा, 2 2 जा 4 और 2 2 जा 4, 2 1 जा 2 और 2 1 जा 2। अब 11, 11 क्या है, प्राइम नंबर जो अपनी ही टेबल से कटेगा, तो 11 1 जा 11। अब हम, अब हम 99 का HCF निकालेंगे। ये 2 से नहीं कटेगा क्योंकि 2 की टेबल 9 आता ही नहीं है, तो 3 से कटेगा। 3 3 जा 9, 3 3 जा 9, 3 1 जा 3, 3 1 जा 3। अब ये 11 हो गया। अब हमें पहले हम इसके डिवाइजर्स लिखेंगे। 44 के divisors 2 multiply 2 multiply 11, 99 के 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 11। अब कॉमन क्या है इसमें, कुछ भी कॉमन नहीं है, बस 11 है। तो हमारा HCF क्या हुआ, 11। तो हम यहाँ पे ये लिखेंगे the HCF of 44 and 99 equals to 11। तो 11 क्या हुआ हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो आज की video में बस इतना ही, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट video में। एंड मेरी video को बहुत सारा लाइक कर देना, channel को subscribe कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। एंड मेरी video को बहुत सारा शेयर करना, आप भी सीखना, अपने फ्रेंड्स को भी सिखाना। एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।